नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel YouTube सहेली पूजा में। आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर है, जो कि काफ़ी बार मुझसे रिक्वेस्ट किया गया है। इस वीडियो के अंदर आपको ऐसे टिप्स बताए जाएंगे जिससे आप जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव कर लेंगी। काफ़ी सारी महिलाएं काफ़ी उपाय करने के बाद भी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पाती हैं। इनफर्टिलिटी के समस्या से अगर आप गुजर रही हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। इसे ज़रूर लास्ट तक देखें और जो भी टिप्स इसमें बताए गए हैं वीडियो में वो ज़रूर फॉलो करें, क्योंकि इस टिप्स से काफ़ी सारी महिलाओं ने जल्द से जल्द गर्भधारण किया है दोस्तों। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, जो पहली बार चैनल पे आए हैं वो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो दिल से पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर करना दोस्तों और शेयर भी करना। दोस्तों, कई सारी महिलाएं इनफर्टिलिटी की समस्या से प्रेरित रहती हैं, जिसके लिए काफ़ी सारी उपचार करने के बाद भी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होती है। और हर परिवार की यह चाहत होती है कि शादी के बाद उनके घर में नन्हे मुन्ने बच्चे की किलकारी गूंजे, लेकिन कई बार कुछ कारणों से महिलाओं को गर्भधारण में दिक्कत आती है। कई बार कुछ आदतों और कंडीशंस के चलते महिलाएं चाह कर भी प्रेगनेंसी कैरी नहीं कर पाती हैं और अवसाद में आ जाती हैं। अगर महिला गर्भधारण की कोशिशें कर रही हैं और फिर भी गर्भधारण नहीं हो रहा है तो कुछ आदतों में बदलाव करके यह तरीका आपको गर्भधारण करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा, जो इस वीडियो में आप आज जानने वाले हैं। आइए जानते हैं उन तरीकों के बारे में और टिप्स जो आपको फॉलो करना है। उसमें सबसे पहला है गर्भधारण का सही उम्र आपको जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। गर्भधारण के लिए डॉक्टर के हिसाब से सही उम्र होता है 18 से 28 साल का। इस उम्र के बीच की महिलाओं की शादी के बाद गर्भधारण की समस्या काफ़ी ज़्यादा रहती है, क्योंकि इस उम्र में फर्टिलाइजेशन काफ़ी ज़्यादा होता है। 25 साल की महिलाएं की तुलना में 35 साल की महिला को प्रेग्नेंट होने में 50 फीसदी से ज़्यादा कम चांसेस होती हैं दोस्तों। इसलिए यह देखना काफ़ी ज़रूरी है कि आपका उम्र क्या है और अगर उम्र आपका ज़्यादा है तो इस सब्जेक्ट पे यानी इस विषय में आपको ज़रूर डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दूसरा होता है पहली प्रेगनेंसी को कभी भी अवॉइड ना करवाएं दोस्तों, यानी पहली प्रेगनेंसी को कभी भी गिराना नहीं चाहिए। अगर आप जल्दी प्रेग्नेंट होने के लिए ट्राई कर रही हैं तो फिर आपको ये समझना होगा कि भूल कर भी अपनी पहली प्रेगनेंसी को ख़त्म ना करें। यह गलतियां अक्सर नवविवाहित कर डालते हैं और फिर उन्हें गर्भधारण के लिए काफ़ी प्रयास करने पड़ते हैं दोस्तों। दरअसल पहली प्रेगनेंसी ही आपके फर्टिलाइजेशन को समृद्ध करती है। पहली प्रेगनेंसी को ही अगर अबॉर्ट के जरिए ख़त्म करवा दिया गया तो वो काफ़ी कॉम्प्लिकेशन बढ़ा देती हैं दोस्तों। अब इसके बाद माहवारी का चक्र नियमित करें। अगर आपके इनरेगुलर पीरियड हैं तो आपको इस पे भी ध्यान देना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जल्दी गर्भवती होने के लिए ज़रूरी है कि आपके पीरियड्स का साइकिल दुरुस्त हो, वो तयशुदा तारीख से पहले या कुछ दिन बाद न हो रहे हो। अगर पीरियड रेगुलर नहीं है तो तुरंत डॉक्टर को दिखवाएं और इलाज करवाएं। जल्दी प्रेग्नेंट होने के लिए पीरियड का नियमित होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है फ्रेंड्स।
चौथा है ओवुलेशन पीरियड पर नज़र रखें दोस्तों। जब भी आप ओवुलेट होती हैं, ओवुलेशन का टाइम होता है, तभी आपकी प्रेगनेंसी के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाईली होते हैं दोस्तों। पीरियड से दो हफ्ते पहले का समय महिला के लिए ओवुलेशन का समय होता है, यानी जो आपके निर्धारित टाइम है पीरियड आने का, उसके दो हफ्ते के पहले आपका ओवुलेशन का टाइम होता है। इस समय गर्भधारण करने का प्रयास करें। डॉक्टर कहते हैं कि ओवुलेशन पीरियड में गर्भधारण के चांस 60 से 70 फीसदी होते हैं फ्रेंड्स। इस दौरान किए गए प्रयास के रिजल्ट कंसीव करने की संभावना काफ़ी हद तक बढ़ा देते हैं, इसलिए आप तभी ट्राई करें जब आपकी ओवुलेशन पीरियड स्टार्ट हो गई हो। वजन पे ज़रूर कंट्रोल करें। अगर आपकी वजन बढ़ी हुई है तो उसको निरंतर रखना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। बढ़े हुए वजन के दौरान कंसीव करने में काफ़ी परेशानी आती है। मोटापे के चलते लाखों महिलाएं मां बनने का सुख नहीं भोग पाती हैं, क्योंकि ओव क्योंकि ओवुलेशन के बाद ओवरवेट के चलते उनके फिलोपियन ट्यूब और ओवरी के बंद होने की आशंका बढ़ जाती है दोस्तों। मोटापे के चलते कई महिलाओं की बच्चेदानी में सिस्ट तक हो जाते हैं, इसलिए फ्रेंड्स कंसीव करने के पहले वजन को कंट्रोल ज़रूर कर ले और सेहतमंद आहार लेना काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। jaldi pregnant होने के लिए ज़रूरी है कि होने वाली माँ सेहतमंद आहार खाए और खान पान पर पूरा ध्यान दे। आयरन और कैल्शियम की कमी के चलते कंसीव होने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। कभी-कभी कंसीव करने में काफ़ी समय भी लग जाता है, क्योंकि फर्टिलाइजेशन प्रॉपर डाइट से ही जुड़ा मामला है। इसलिए फर्टिलाइजेशन अगर आप चाहते हैं टाइम से हो तो आपको न्यूट्रिशन में काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना होगा। आपको ऐसे आहार लेने होंगे जो हेल्दी हो, तले भुने ऐसे आहार नहीं लेने हैं फ्रेंड्स। आपको महिला खुश रहे और अच्छा खाना खाए तभी आपके प्रेगनेंसी के चांसेस तीस प्रतिशत ज़्यादा हाईली हो जाते हैं दोस्तों। और बिल्कुल भी आप नशे का प्रयोग नहीं करें। नए ज़माने में लड़कियां भी सिगरेट और शराब पीती हैं, लेकिन यही आदत गर्भधारण में दिक्कत पैदा करती है। सिगरेट और शराब में प्रजनन क्षमता को घटाने वाली तत्व होती हैं, इसलिए आप ये सारी चीज़ें बिल्कुल भी अवॉइड करें, नहीं करें। और लास्ट है, गर्भ निरोधक गोलियों का बिल्कुल भी सेवन ना करें। जब आप प्रेगनेंसी कंसीव करना चाह रहे हैं तो उससे आप पहले गर्भ धारण करने से पहले, यानी जब भी आप प्रेगनेंसी कंसीव करना चाह रहे हैं, आपकी नई नवेली शादी हुई है, तो आप बिल्कुल भी गोलियों का प्रयोग ना करें जो गर्भ निरोधक गोलियां आती है। इसके साइड इफ़ेक्ट काफ़ी ज़्यादा होते हैं और ये प्रजनन क्षमता को कम कर देती है, तो आपको ये काफ़ी ज़्यादा हद तक ध्यान देना होगा। छोटी-छोटी मिस्टेक्स जो होती हैं वो आपको बाद में काफ़ी ज़्यादा नुकसानदेह साबित हो सकती हैं। इसलिए इनफर्टिलिटी की समस्या से जो भी महिला प्रेरित है, ये सारी टिप्स ज़रूर फॉलो करना और इससे आपकी प्रेगनेंसी ज़रूर रुकेगी दोस्तों। और इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों टेक केयर, बाय बाय।